नमस्कार साथियों मैं हूँ अभिनोत शांचु पांडे और अभिप्षा की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ तो आज हमारी चर्चा का विशाय बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्यों है और अगर आप हमारी बाकी वीडियो को भी फॉलो नहीं कर रहे हैं तब भी आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है उसका कारण क्या है ये जानने के लि mission 2023 मिला हुआ है और यहां पर जो है हम क्या कर रहे हैं हम परिच्छा को ध्यान में लगते हुए सारे के सारे विश्यों की एक complete preparation करा रहे हैं तो यहां पर हम आपको previous year question यहां पर हम आपको short notes, mind map इन सारी चीजों के सहयता से जो है आपकी तयारी को पूरा कराने में लगे हुए हैं और इसी सिलसिले में आज हमारी बात एक ऐसे विशय पर होने वाली है जिसका महत्व ना सिर्फ आपकी theory वाले exam मतलब 70 अंकों का जो वो परिच्छा होने वाली है ना सिर्फ वहां है बलकि आप जब परिच्छा मतलब प्रायोगिक परिच्छा देने जाएंगे practicals exam देन टॉपिक से भी ज़्यादा बाकी वीडियो से भी ज़्यादा महत्व पॉंड वीडियो है तो बिलकुर हमारे साथ लग जाए और अगर अभी तक आप लोगोंने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे सब्सक्राइबर बन जाएं क्योंकि हम यहां पर to one mentorship भी मिलती है तो आए देर किस बात की हमारे application को download कर लिजे अब हम यहां पर जो है आज हम बात करने वाले हैं wheatstone bridge की wheatstone से तु क्या होता है आज हम उसके बारे में बात करेंगे फिर meter से तु के बारे में बात करेंगे और यकीन मानिए कि इससे जो है आपकी परिक्षा में मतलब मुख्य परिक्षा में कुछ पूछें या ना पूछें लेकिन इससे जुड़े हुए सवाल आपके वाईवा में जरूर पूछे जाएंगे तो आए फिर बात करते हैं सबसे पहले देखेंगे कि wheatstone से तु का जो सिध्धान्त है वो क्या है बहुत लंबी चोड़ी चीज लिखी हुई है उसको छोड़ो और यहां देखो देखें हम यहां पर जो है पॉइंट बनाते हैं पॉइंट ए पॉइंट बी पॉइंट सी पॉइंट डी औ और यह आई विद्धु धारा जो है यहां चलकर पॉइंट ए तक पहुंची अब यहां पर जो है जो बिंदु है यहां पर हमको एक जंक्शन नजर आ रहा है और इस जंक्शन में धाराएं बट सकती हैं मतलब हम लोगों ने माना कि यहां पर धारा आई वन है और यहां पर धाराएं इनका अनुपात कैसे निरधारित होगा कहां कितना जो है हमारे पास में विद्धुत प्रतिरोध है उसके हिसाब से धाराएं कि धर किस रास्ते से जादा या कम जाएंगी इसके बारे में पता चलना है ठीक है अब हम क्या देखते हैं कि हमको एक ऐसी कंडिशन द अनुपात है यदि ये किसी कारण वस आर थी बटा आर फोर जो कि आपको यहां नजर आ रहा है आर थी बटा आर फोर अगर ये अनुपात बराबर हो जाता है ऐसी स्थिति में हमको जो पोटेंशल वी विभाव जो है वी के पास में जो विभाव मिलता है ये विभाव B किसके बराबर हो जाता है V D के बराबर हो जाता है और जब भी ऐसी स्थिती आये कि दो बिंदों के बीच में विभाव अगर बराबर हो तो उनके बीच जो धारा है वो प्रवाहित नहीं होती है इस चीज को अगर हम verify करना चाहें कि कैसे यह हो रहा है तो हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पर धाराओं का मान अगर लगा के देखेंगे तो हमको भई देखें यहाँ पर क्या हो रहा है I I1 I1 R1 और यहाँ से जो धारा आगे जाएगी वो हो जाएगी यहाँ पर I1 R1 यह विभाव विभव ड्रॉप A B हो जाएगा तो V A B का मान जो है I 1 R 1 हो जाएगा धान अब यहाँ पर जो है दूसरी बात देखे I 1 धारा ही आगे बढ़ेगी और यह R 2 से होकर जाएगी तो I 1 R 2 और यह विभव का मान हो जाएगा V B V B C ठीक है और यहाँ पर जो है अगर हम दोबारा देखें तो धान यहाँ देखो I minus I 1 I minus I minus I 1 I minus I 1 और यहाँ पर जो है R 3 और इसके बाद में यह हो जाएगा V V A D और धान जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा C D तो यह हो जाएगा I minus I minus I 1 और यह हो जाएगा गुणा R 4 यह हो जाएगा V C D अब जो है हम यहाँ पर लूप का नियम लगाएगे किर्चौफ के नियम के हिसाब से और फिर हमको पता चलेगा कि V D और V B दोनों बराबर है V D और V B के बराबर हो जाने पर यह जो हमारा R 5 है इसमें से कोई भी धारा प्रवाहित होती हुई नहीं दिखाई देगी और जैसे ही यह इस्थिति अचीव हो पाती है जैसे ही इस इस्थिति में हम पहुंसते हैं तो हम कहते हैं कि वीट श्टोन ब्रिज जो है वो अब संतुलित हो गया है या बैलेंस्ट हो गया है ऐसे इस्थिति में जब यहां पासे धारा प्रवाहित नहीं होगी अब इसका अनुप्रयोग कैसा है भाई हम लोगों ने इसकी कंडिशन देख ली कि किस इस्थिति में हम इसको संतुलित कहेंगे अब इसके अनुप्रयोग के बारे में हम बात करेंगे प्रयोग जो है आपकी practical परिक्षा में प्रयोग क्रमांग दो है इसका उद्दे से क्या है कि मीटर सेतु की सहायता से किसी दिये गये तार का प्रतिरोद ग्यात करना जो कि अनून है और इसके लिए हम क्या-क्या उपकरण उप्योग करेंगे सेतु का उप्योग करेंगे प्रतिरोद का तार उप्योग करेंगे प्रतिरोद फिर जो है हम प्रतिरोद box यूज करेंगे विसरपी कुन जी और यह सारी चीज़ें हम अले क्लांची सेल, संयोज़तार, रेगमाल कागज, मीटर पहमाना, पेंच मापी, यह सारी चीज़ों का उपयोग हम कहा करने वाले हैं, आपकी प्रैक्टिकल एकजाम में, आपके प्रयोक शाला में, लैब में, अब अगली चीज क्या है, देखो, वीट स्टोन ब्रिज दिखाई देता है, मतलब यह मीटर ब्रिज है, यहां पर जो है, सो सेंटिमीटर यहने की, एक मीटर का एक, इस प्रकार से, जो है, स्केल रखी होई होती है, और जिसमें से एक तार गुजरा हुआ होता है, अब हम जो है, जो हम लोगों ने चित्र बनाया हुआ था, एक बा पॉइंट A, यह हो जाएगा पॉइंट B, यहां हो जाएगा R2, और फिर जो है, यह पॉइंट C, और यहां से हो जाएगा R3, यह पॉइंट D, और यहां दोनों को कनेक्ट करने के लिए R3, और यह हो जाएगा R4, अब इनके बीच में हम लोगों ने क्या किया है, इनके बी मिटर का काम क्या होता है कि उसमें से प्रवाहित धारा के मान से वेचलन उपनगर के धारा के दिखाना अब यहां अगर हम ध्यान से देखें तो ही घ्र हम आरए थू है यह जो है जो है जब तार है तो हम तार के बारे में एक cross कर लेते हैं और तार के बारे में विशेष चर्चा ये है कि यहाँ पर हमको एक मीटर याने की 100 सेंटी मीटर का जो है एक तार दिखाई दे रहा है हम यहाँ पर यह जो आपको जौकी दिखाई दे रहा है इस जौकी की साहिता से एक ऐसा बिंदू प्राप्त करने की कोशिस करेंगे जिससे galvanometer में जो है कोई भी विक्षोब हमें नजर ना है अब माल लेते हैं कि यहाँ पर एक बिंदू हमको पता चल गया यह बिंदू है D, यह बिंदू है A और यह बिंदू है C तो अब हम देखेंगे कि अगर जो है इसकी लंबाई 20 cm है तो इसकी लंबाई हो जाएगी 80 cm, दोलों मिलाके 100 cm हो जाएगे हमको यह भी पता है कि प्रतिरोध जो है वो लंबाई के मतलब समानुपाती होता है तो यह जैसे जैसे लंबाई बढ़ेगी वैसे वैसे प्रतिरोध बढ़ेगा और यदि हम यहाँ पर मान लें कि इस स्टार का विशिष्ट प्रतिरोध रो है तो हम यह सीधे सीधे बोल सकते हैं और इसका जो है एरिया अप क्रॉस सेक्शन ए है तो ऐसी स्थिती में हम बोल सकते हैं R1, R1 मतलब R3 बराबर R3 बराबर L1, Rho, A और R4 बराबर R4 बराबर L2, Rho, A यहाँ पर A क्या है? अरिया अप क्रॉस सेक्शन यानिकी इसका जो है अनुपरस्त काट का शेत्रफल है और L लंबाई है अब यहाँ हम लोगों ने देखा कि L1 और यह लंबाई L2 है तो इस प्रकार से हमको दोनों प्रतिरोध R3 और R4 का मान उनकी लंबाईों के कारण मिल जाता है अब देखेंगे आप कि यहाँ पर हम लोगों ने जौकी को कुछ इस प्रकार से रखा कि वहाँ से जो है इस G में विचलन उत्पन नहीं हो रहा है और जब भी G में विचलन उत्पन नहीं होता है तब हमको वीट स्टोन सेतु का यह नियम पता है कि ऐसी स्थिती में R1 बटा R2 का मान सदैव R3 बटा R4 के मान के बराबर होता है यहाँ पर R3 बटा R4 का मान L1 बटा L2 हो सकता है और हमको R2 जो है बिल्कुल पता है क्योंकि R2 हम लोगोंने एक ग्यात प्रतिरोध लिया है जो रिजिस्टेंस बॉक्स से निकल के आ रहा है इस सूत्र का उप्योग करके हम R1 का मान निकाल सकते हैं जो की हो जाएगा R2 गुना R2 गुना L1 बटा L2 और इस प्रकार से हमको अग्यात प्रतिरोध का मान पता चल जाता है यह प्रैक्टिकल आप लोगों से पूछा जा सकता है अब इसमें से जो है वाईवा के सवाल क्या क्या पूछे जाएंगे पहला सवाल होगा कि wheat stone से तू क्या होता है दूसरा सवाल कि एक संतुलित wheat stone से तू है तू अवस्यक शर्ते बताईए तीसरा हो सकता है कि किर्चाफ के नियम की व्याख्या करें उसके बाद में आपको loop का नियम या junction का नियम दोनों चीज़ें पूछी जा सकती है और यहां पर प्रतिरोध की इन बातों पर निर्भर करता है ये बात पुछी जा सकती है और विसश्ट प्रतिरोध की प्रतिभासा पुछी जा सकती है या आप से ये भी पूछा जा सकता है कि आप तार उठाएं उसकी लंबाई और उसका अनुदैर्ध काट का छेतर फल अब area of cross section निकाल के उसके विसुष्ट प्रतिरोत की गढ़ना करें इस प्रकार से जो है हम अब यह देखते हैं कि भाई कौन कौन सी चीज को क्या बोलते हैं क्योंकि कई बार जो है हमारे जो external साते हैं वो आपको यह बोलते हैं कि जाए और आप एक galvanometer उठाके लाइए जाए यह आप resistance box उठाके लाइए resistance box कुछ ऐसा दिखता है जिसमें बहुत सारे बटन होते हैं और यहां पर से जो है यह दोनों हिस्से हैं जिस पर हम तार जोडते हैं यह galvanometer है जो की विदुद्धारा में विदुद्धारा के कारण उत्पन विचलन से उसकी दिशा दिखाने का काम करता है और यह जोकी है जिसे हम उपयोग करते हैं ताकि हम मीटर सेतु के 100 मीटर लंबे तार्क में से एल वन और एल टू निकाल सके ठीक है अब जो है यहां पर जो है भाई इसमें जो है कौन-कौन सी तूटियां संभाव है इसके बारे में पूछ जाएगा कि आपकी क है एच बराबर आई स्क्वेर आर टी या होता है एच बराबर वी स्क्वेर बटा आर गुना टी या फिर यह होता है वी आई टी यह तीन सूतर है जिनकी सहता से आप धारा द्वारा उत्पन कुल उश्मा के मान को की गहना कर सकते हैं तो अब जो है हम क्या देखते हैं कि य लंबे वायर पर जो तार पर जिसकी सहायता से हम मीटर ब्रिज में संतुलन की स्थिती पाने की कोशिश कर रहे हैं उस पर ज्यादा देर तक टिका के रखेंगे तो विद्धु धारा का ज्यादा देर तक प्रवाह होगा और ऐसी स्थिती में धारा के उश्मिय प्रभाव के क उसके प्रतिरोध में अंत्र आ सकता है, जो कि हमारे लिए सही नहीं है दूसरी बात क्या है , जो कि चालक की अनियमित्ता हम लोगों ने क्या देखा है हम लोगों ने क्या देखा है कि प्रतिरोध आर्ज के से किन बातों पर निर्भर करता है लम्बाई पर और प्रत्रोध आर निर्भर करता है एरिया आप क्रॉससेक्शन याने कि अनुदर्ध काट की छे टरफ़ल के बराबर मतलब कि ये उपर निर्भर करता है तो यदि जो है ये इसकी तार की मूटाई एक जैसी ना हो इसके अलावा हम यहां क्या देख रहे हैं कि यह जो है copper के या aluminium के piece हैं जिनका अपना एक प्रतिरोध हो सकता है हम लोगों ने मान लिया है कि इसका कोई प्रतिरोध नहीं है लेकिन वास्तुविक्ता में इनके भी प्रतिरोध होते हैं इन प्रतिरोधों के कारण भी मान में जो वास्तुविक मान है और जो हम लोगों ने निकाला है उसमें अंतर आ सकता है इन पतिरुद्धों से कैसे निपटा जाए भई हम लोगों ने कमिया या फिर इसके दोस्त बता दिये अब हमको उपाय जानना है कि इसको पूरा कैसे किया जाए या इससे बचा कैसे जाए पहली बात यह है कि यहां लगने वाले तार को हम एक नियमित मोटाई वाला तार या ऐसी स्थिति में हम कोशिस करें कि हम जौकी को तार से ज्यादा दिर तक ना लगा कर रखें ताकि उसमें प्रभाव वाले दोस्ते भी बचा जा सके अब अगली बात क्या है कि यदि इनके अपने प्रतिरोधों के कारण जो है यहां पर कोई असर पढ़ता है तो हम एक बार क्या करेंगे रजिश्टर बॉक के यहां obligation कर देंगे और प्रतिरोधों के प्रभाव को व। एक्जाम में आने वाले बहुत महातोपूंड बातों को सीखा है हम इसी ऐसे बहुत महातोपूंड चीज़ें लेकर आहीएँ आपके पास में Google Play Store में हमको हमारा अपना अप्लिकेशन जो कि अभिप्षा के नाम से आपको मिल जाएगा आप लोगों याद रखें इसको खोजेंगे तो यहाँ पर आपको विशेस बातें क्या है यहाँ पर आपको Mind Map मिलता है जिससे एक ही नजर में आप पूरे के पूरे चैप्टर को रिवाइस कर सकते हैं यहाँ पर हमारे द्वारा तैयार किये हो गए हुए Short Notes है जिनकी साहता से आपकी तैयारी को बल मिलेगा और इसके अलावा परिक्षा के बाद में यदि Career Counseling में आपको कोई मदद चाहिए अगर आपको सही College खोजने में कोई तकलीफ हो रही है या फिर ये Decide करने में कि आपकी तैयारी के बाद में आपकी स्थिती आपको सबसे अच्छा रिटर्न कहां दे सकती है या फिर आप हमसे बात करके हमसे जूड करके अपनी बाकी समस्याओं का समधान करना चाहते हैं तो उसके लिए भी एप्लिकेशन आपके लिए बहुत अच्छा उपाय हो सकता है तो आपका काम क्या है कि आप एप्लिकेशन आज ही डाउनलोड करें और ये चैनल अगर ये वीडियो अगर आप यूटूब पर देख रहे हैं तो आप जल्दी से जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद